हलो माई डियर स्टुजेंट्स गूड मार्निंग टू आलप यू और वेलकम टू यूट्यूब चैनल दिल्ली मैट्स आज ये 15 अगस्त के उपलच्छ में एक कुश्चन आपके लिए लाए हैं कि हाउ टू कनवर्ट सेल्सियस तू फारने हैट मिट डिगरी सेल्सियस से होता है , Sunset सेवन डिगरी सेल्सियंस और फारने हैट में होता हैmaking 98.6 डिग्री फारने हैट यह होता अऑ यह हम कैसे स्को प्रूब करेंगे कि यह इतना होता है कि नहीं होता मैं आपको समझा रहा हूं एक फार्मूला होता है हमारे पास में यह f इकल to nine by five c plus thirty two f equal to nine by five c plus thirty two ये फार्मूला है convert करने का तो हमारा ही value आ जाएगी ठेक तो यहाँ पर जो degree Celsius की value हमको 30 it means यह है को जो c की value हमको कितनी given 37 degree Celsius यह given है तो यहाँ पर हम put कर देंगे इसकी जगह में तो हमको farney head के answer आ जागा जागा impulse questions है कुछ भी नहीं करना Celsius में value put करना आपको farney head की value आ जाएगी so f फार्मूला का है फिसमा repeat कर रहा हूँ f equal to nine by five c plus thirty two right so f equal to कितना हो जाएगा nine by five c means क्या है यह 37 degree Celsius है plus हो जाएगा 32 बस इसको solve कर लेंगे answer आ जाएगा right so f equal to हो जाएगा आप इसको multiply कर लेंगे या इसको पहले divide कर लेंगे तो nine by five को divide किया तो five से divide के nine को five one जा हो जाएगा five यह four हो जाएगा point लगा है zero आया five फेट जाए 40 आया मींस nine by five के लिख सकते हैं one point eight into thirty seven और प्लस thirty two clear so f equal to हो जाएगा इसका multiply कर दो तो thirty seven into eighteen कर देंगे तो eight seven जाए fifty six five कहरी हुआ eight three जाए twenty four five कितना हो twenty nine हो गया और यह class लगाया one seven जा seven one three जा three इसको add किया six nine seven sixteen three two five one six और एक decimal आपको one point है तो decimal लगा दी तो हमारा कितना है हमारे पास sixty six point six plus हो जाएगा thirty two right अब sixty six point six में हम इसमें add कर देंगे कितना है हमारे पास में sixty six point six में हम thirty two add कर देंगे thirty two तो यह जगा ninety eight point six आगए दो कि यही आगए ना फारने हैट में तो f equal to foreign height equal to कितना आया ninety eight point six degree foreign height आगए degree foreign height यह value हमारी आगए ठेक so we have to write here हमारा answer क्या आएगा यह आपर so answer आएगा हमारे पास में c को यह आजाएगा आपका degree Celsius है तो यह हमारा answer आजाएगा thirty seven degree Celsius हमको मालूम का temperature किस मनुसकत कितना आगा फारने हैट में हमारा आगए कुल्टो ninety eight point six degree foreign height यह हमारा answer आगए ठेक पताया था न मैंने कि thirty seven degree Celsius में होता है तो फारने हैट में होता ninety eight point six फारने हैट यह किसी मनुसकेट बॉड़ी का temperature होता ध्यान से देखिएगा कैसे निकालने के मैंने आपको तरीका बता दिया है सिंपल सा है degree Celsius से फारने हैट में चेंज करेंगे फार्मूला हमको यह लर्न करना है बोलिए मेरे साथ f equal to nine by five c plus thirty two f equal to nine by five c plus thirty two बस c की value जो हमको 37 degree given है यहाँ पर put कर दीजे ठेक आप इसको multiply करके five से divide कर दीजे या nine by five को मैंने divide कर लिया यहाँ पर explain किया आपको तो वे one point eight आ जाएगा into 37 किया प्लस 32 आ जाएगा इन जब दोनों को multiply के तो 66.6 हो जाएगा प्लस 32 हो जाएगा अब दोनों को मैंने add किया तो 98.6 फारने हैट आ गया it means 37 degree Celsius equal to 98.6 degree फारने हैट यह value होती है राइट समझ में आ गया तो first question मैंने आपको explain किया है अब इसका आईए second question भी मैं आपको explain किये देता हूँ second question लिखे यह है इसमें कि यह degree Celsius से फारने हैट में चेंज करना है आपको convert 50 degree Celsius to करना है आपको degree फारने हैट में राइट तो c की value हमको कितनी given है c की value हमको मालूँ है 50 degree Celsius degree Celsius value मालूँ राइट तो यहाँ value put कर दो f equal to हो जाएगा 9 by 5 c means कितना है और how much 50 यहां लिख दीजे 50 प्लस हो जाएगा 32 राइट f equal to आएगे इसको divided 1.8 हो जाएगा नहीं करना अगर by chance तो 5 अंजा 5 5 10 जा कितना होगा 50 हो जाएगा ठेक 5 10 जा 50 हो जाएगा तो आपको कितना आपका 9 into 10 plus हो जाएगा 32 it means कितना हो गया f equal to 90 plus हो जाएगा 32 so f equal to कितना आजाएगा इसको add कर दीजे 50 plus 32 how much यह 2 हो जाएगा 9, 3 हो जागा 12, कितना जागा आपका F equal to 122 यह degree farney height आपके बहलू आगे, यह सो हो जागा equal to 122 degree farney height it means we can say that यह हमारे पास आंसर क्या है कि 50 degree centigrade equal to कितना है how much 122 degree farney height यह हमारा answer आगे clear यह हमारे पास में answer आगे, it means formula हमारे पास में क्या है, कि F equal to 9 by 5C plus 32, इस formula का हम use कर देंगे, simple सा इसको learn कर लीजिए, मैंने आपको पहले भी बताया, first question में भी F equal to 9 by 5C plus 32 इसको हम इसको learn कर लेंगे और C की value यहाँ put कर देंगे इसको 5, 10 जा किया, 50 हो जाएगा, 9 into 10 plus 32 हो जाएगा, तो यह हो जाएगा, 9 into 10, 98 है, plus 32, दोनों को add कर देंगे, तो F equal कितना आजागा हमारे पास में, 122 degree Fahrenheit, it means, we can say that, कि 50 degree Celsius जो value ली है, तो वो 122 degree Fahrenheit के equal है, समझ में आ गया, so my dear student, यह मैंने आपको two questions explain किये हैं, यह कि degree Celsius को Fahrenheit में कैसे change करते हैं, इसका दूसरा वीडियो भी हम बनाने चाहते हैं, कि degree Fahrenheit को Celsius में कैसे change करेंगे, so my dear students, ध्यान से देखते रहिए, उसको भी हम दिखाएंगे आपको, और formula याद रखिएगा, F equal to 9 by 5C plus 32, F equal to 9 by 5C plus 32, so my dear students, यह आपको समझ में आ गए होंगे, so अगर आप हमारे यूट्यूब चालल में new हैं, तो subscribe जरूर कर लिजए, इस तरह के आपके useful वीडियो आपको मिलते जाएंगे, और अपने friends को जरूर share कर दे, जिससे कि उनको भी benefit मिले, so okay, so thanks for watching and thank you, have a wonderful day, thank you so much.